हैलो दोस्तों दोस्तों वायने मेटिंग की चैनल में आपका सावागती है तो दोस्तों दिखिए यह愛rologues है जोस्तों मेरे दोस्तों ने मुझे बेज़े हैं तो अगर आपको मगवाना चाहत स मगवा सकते हो वीडियो के नीचे डिस्क्रेपिशन में आपको नमबर मिल जाएगा तो आप मगवाना चाहों मगवा सकते हो तो दोस्तों ये एरलोग को मैं डखन की उपर फिट करने जा रहा हूँ आपको दिखाता हूँ कैसे इस एरलोग को डखन की उपर फिट किया जाता है तो ये देखिए ये शोटा सा रवर का ये देखिए बना हुआ गोला होता है ये डखन की उपर सूराख लगा कर ये लगाया जाता है फिर इसमें ये देखिए ये एरलोग को गुसा दिया जाता है तो चलिए आपको step by step बात आता हूँ क्योंकि ऐसे यह लागाया जाता है तो दोस्तो सबसे पहले यह डखन की उपर एक सूराख बनाया जाएगा सूराख ना तो ज़्यादा बड़ा बनाना है ना शोटा बनाना है यह एरलोग के बराबर का बनाना है चलिए आपको बना कर दिखाता हूँ दोस्तो यह सूराख बिल्कल गुलाई में बनाना है तो चक्कु की सहायता से यह देखिए यह बनाना है यह देखे दोस्तों इस तरह से डकण को गुमाते जाने का है ताकि यह देखे सुराख गुलाई में बने ऐसे डकण को गुमाते जाईएंगा चको के साथ में यह देखे शोटा सा यह देखे सुराख बन गया है तो अभी दूसरी और से भी मैं ऐसे ही गुमाऊंगा इसको तो इसे गोल सूराख बन आ लेने का है तो जाए देखिए डखने में सूराख बन चूका है अभी ये एरलोग देखते हैं ये देखिए एरलोग इसमें पूरा फिटा आ रहा है तो जे देखिए इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेनी का है क्योंकि इसमें अभी रेबर भी हमने लागाना है तो इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं तो दोस्तों सूराख बन चूँका है जिसके अभी इसमें ये रेबर लागा देनी का है इस तरह से ये रेबर को इसमें द्वसा देनी का है तो दोस्तों ये दिखिए हमरा रबर लग चूका है ये दिखिए ये बिलकुल बढ़िया से लग चूका है तो दोस्तों अभी एरलोक इसमें लगा देने का है औरलो को बहुत ही असानी से इसमें लग जाएगा ये दिखिए दोस्तो अब ये अगर लगा कर आपको दिखाता हूँ तो दोस्तों यह दिखिए इरलोक हमारा लगचू का है ऐसे ही दोस्तों आसानी से आप भी इसको लगा साकते हो इसमें कोई भी मुश्कल काम नहीं है यह दिखिए आपके सामने ही मैंने इसको लगाए हूँ यह बहुत ही असानी से लग जाता है तो आपको ये रबर और ये एर लोग चाहिए होगा अगर आप ये मगवाना चाहते तो बता दीजीएगा मेरा दोस्ता आपको बेज देगा जे सस्ता में ही आपको ये एर लोग मल जाएगा उनसे तो दोस्तों जे देखे जे एर लोग हमरा रैड ponn?